Hello so welcome my YouTube channel guys. अगर हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल आइकन घंटी को दबाकर उसे ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को देखने के लिए मिल जाए। गाइस मेरा नाम है Kanhaiya Maurya, आप लोग देख रहे हैं Kanhaiya Maurya YouTube channel. Guys मैं आज इस वीडियो में बात करेंगे gb whatsapp के बारे में। जैसे कि मान लीजिए आपके gb whatsapp में जैसे आपने किसी सेटिंग को गलत सेटिंग कर दिया हो और आपने gb whatsapp को चलाने में आपको परेशानी हो रहा है। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि मैं यहाँ पे अपने gb whatsapp को ओपन किया हूँ। यहाँ पे हमारे gb whatsapp में कुछ ऐसा सेटिंग गलत हो गया है जो कि हमें gb whatsapp चलाने में परेशानी हो रहा है। तो आप लोग भी gb whatsapp यूज करते होंगे, आपके भी gb whatsapp में कोई सेटिंग वगैरह या कुछ भी गड़बड़ हो गया है और आप लोग उसे ठीक करना चाहते हैं बट आप लोग सही नहीं कर पाते हैं। लेकिन मैं आज इस वीडियो में बताऊँगा कि आप लोग gb whatsapp में सेटिंग को रीसेट करके और आप अपने gb whatsapp को सही कर सकते हैं, यानी कि आप लोग अपने gb whatsapp को नॉर्मल gb whatsapp कर सकते हैं पहले जैसा। तो आप लोग कैसे करेंगे तो मैं आप लोग को बताऊंगा आज इस वीडियो में। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखना एंड बीच में स्किप नहीं करना है, नहीं तो आप लोग को कुछ समझ में नहीं आएगा। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को टॉपिक पर चलते हैं। सिंपली गाइस आप लोग के यहाँ पे थ्री डॉट लाइन देखने के लिए मिल जाएगा, सिंपली आप लोग को इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा जीबी सेटिंग का ऑप्शन। सिंपली गाइस आप लोग को जीबी सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग के यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो गाइस आप लोग के यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा थीम का ऑप्शन। सिंपली गाइस आप लोग को थीम के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सिम पे थीम के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस आप लोग के यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा रीसेट प्रेफरेंस। तो सिंपली गाइस आप लोग को रीसेट प्रेफरेंस के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग के यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस तरह से आपके gb whatsapp को जब, जब आप लोग अपने gb whatsapp को इस तरह से रीसेट सेटिंग कर लेंगे और आपका gb whatsapp इस तरह से नॉर्मल हो जाएगा। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारा gb whatsapp यहाँ पे नॉर्मल हो चुका है। अभी तो हमारा gb whatsapp थोड़ा चेंज था, अब जो भी हमारे gb whatsapp में सेटिंग इधर उधर हुआ था, गलत सेटिंग हो गया था, अब हमारा सेटिंग पूरी तरह से gb whatsapp में सही हो गया। तो आप लोग भी इस तरह से gb whatsapp में रीसेट सेटिंग कर सकते हैं इस तरह से। तो गाइस अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन घंटी को जरूर दबा देना। और गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।